मोदी सरकार के कार्यकाल में गरीब होना, मध्यम वर्गीय होना एक पाप। भाजपा के 12-12 सांसद जनता ने भारी मतों से जीताए कि आप वहां दिल्ली में कोरोना काल में हमारा साथ दीजिए, सरकार को बाध्य करिए। तो दुर्भाग्य है उन भाजपा के 12 सांसदों का जो निकम्मे निकले पूरे के पूरे संपूर्ण कोरोना काल में, जो निकम्मे निकले पूरे के पूरे संपूर्ण कोरोना काल में।
समाचार 24x7 से अंकित सिंह। मैं इस समय Jharkhand इकाई के प्रदेश प्रवक्ता, कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता हमारे साथ Yuvraj Singh जी मौजूद हैं और आज हम इनसे कोरोना के विषय में, वैक्सीनेशन के विषय में तमाम विषयों पर चर्चा होगी। आप जानते हैं कि देश कोरोना की दूसरी लहर से उभर रहा है और तीसरी लहर लगभग दस्तक दे चुकी है। ऐसे में देश में वैक्सीनेशन चल रहा है और बीजेपी सरकार का दावा है कि 100 करोड़ लोगों को वैक्सीन लग चुका है और उसके उपलक्ष्य में बीजेपी सरकार उत्सव मना रही है। हम आपसे जानना चाहेंगे कि इसे आप किस परिप्रेक्ष्य में देखते हैं?
जी देखिए, 100 करोड़ वैक्सीनेशन का जश्न तो सिर्फ भाजपा मना रही है।
जी, जी।
असल में इस देश की जनता मोदी सरकार के संपूर्ण कोरोना काल में किए गए कुनीति, कुप्रबंधन के कारण हुए प्रतिदिन 4000 मौतों पर धिक्कार दिवस मना रही है।
जी। जी, जी। जी।
जी, धिक्कार दिवस। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यह दुर्भाग्य ही है इस देश का कि जब देश में संपूर्ण जनता कोरोना से त्राही त्राही कर रही थी 2020 में, जब 2020 के नवंबर में अमेरिका जैसे देशों ने 70,000 करोड़ वैक्सीन बुक किए थे, कनाडा ने अपने आबादी के परिप्रेक्ष्य से 5 गुना ज़्यादा वैक्सीनेशन बुक किया था, तब हमारे देश के प्रधानमंत्री ताली और थाली बजवा रहे थे।
जी। जी, जी। जी। जी, जी।
और कहाँ थे? बंगाल चुनाव में भाजपा का प्रचार मंत्री बनकर तेईस तेईस रैलियां उन्होंने की और इस देश को अपने हाल पर छोड़ दिया। यहाँ की जनता त्राही त्राही कर रही थी। जिस प्रकार कौरवों ने माता द्रौपदी का चीरहरण किया था, उसी प्रकार इस देश में काला बाजारियों ने संपूर्ण कोरोना काल में हमारे देश की जनता, नीरी जनता, जिनके पीड़ित लोग कोरोना से ग्रसित थे, उनका आर्थिक रूप से दोहन किया, शोषण किया।
एक एक रेमडेसिविर की डोजेस एक एक लाख रुपए में बिक रही थी। ऑक्सीजन सिलेंडर मैंने खुद कई लोगों के लिए फ़ोन किया, पचास हज़ार रुपए में बेचा जा रहा था। और इस देश की जनता कोई ज़मीन बेच रहा था, कोई अपनी धर्मपत्नी का जेवर बेच रहा था, कोई घर बेच रहा था, तब ये मोदी सरकार जश्न क्यों नहीं मनाती उस चीज़ का? कुछ आंकड़े हैं। इस बार जो संपूर्ण कोरोना काल में यह त्रासदी थी, मोदी सरकार ने हम देश के युवाओं को, चूँकि मैं भी एक युवा हूँ, 18 से 44 उम्र के लोगों को वैक्सीनेशन करीब करीब मई एक तारीख तक वैक्सीनेशन से वंचित रखा, उन्हें वैक्सीनेशन नहीं दिया। कारण हुआ कि आपके जैसे एक पत्रकार रोहित सरदाना और राहुल वोरा, एक व्यक्ति जो दिल्ली में समाज सेवा करता था, उन्हें अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। ऐसे कितने युवा थे, क्योंकि इस देश में युवा कमाई भी लाते हैं, परिवार में दवाई भी लाते हैं, तो कोरोना में वहीं बाहर निकलते थे और इससे सबसे ज़्यादा ग्रसित होते थे। और एक चीज़ बोलना चाहता हूँ कि इस 100 करोड़ वैक्सीनेशन का जश्न भाजपा इसलिए मना रही है क्योंकि ये मैं नहीं, ये मेरे शब्द नहीं, ये दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा था कि मोदी सरकार चाहती ही नहीं कि इस देश की जनता की जान कोरोना में बचे। जी।
कहीं ना कहीं ये संख्या कम करनी चाहती है। और साथ ही साथ अगर कोरोना काल की बात करें तो जब कोरोना संकट लगा था तो उस समय ठीक पहले जब कोरोना दस्तक दे रहा था तो ये नमस्ते इंडिया का कार्यक्रम मना रहे थे। और जब कोरोना अचानक ये कोरोना लगा दे, कर्फ्यू लगा देते हैं, ऐसे में लोगों को दिल्ली बम्बई से पैदल से आना पड़ता है। क्या उस समय सरकार एक दो दिन की ढिलाई दे करके लोगों को अपने निवास स्थान पर पहुंचाने का कार्य कर सकती थी कि नहीं?
देखिए, मोदी सरकार ने नोटबंदी भी इसी तरह किया।
जी जी।
कार क्या आखिर कारण था? एक हजार लोगों ने जाने गवाई नोटबंदी में। अपना पैसा लेके खड़े थे अस्पताल के आगे कि मेरे भाई का इलाज कर दीजिए, बहन का इलाज कर दीजिए, पर अस्पताल वाले भी उनका इलाज नहीं किए। रातों रात नोटबंदी कर दी और देश में निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत पैसा वापस बैंकों में आ गया। कहा था कश्मीर में आतंकवाद रुक जाएगा, रुक गया आतंकवाद। पलायन कर रहे हैं आज भाजपा के राज में वहां पर लोग। रही बात यह प्रश्न की कि सरकार चाहती तो ढील दे सकती थी, अगर मोदी सरकार गरीबों की हितैषी होती तब ना ढील देती। 2020 में सबसे ज्यादा लोग रेल से कट के मर गए। याद करिए वो मजदूर जो मजबूर होकर पैदल चले और ट्रेन के पटरी पर रात में सोए पर सुबह नहीं देख पाए। मैं बताना चाहता हूं कि इस मोदी राज में गरीब सबसे ज्यादा त्रस्त हो गया, मध्यम वर्गीय त्रस्त हो गया। आयुष्मान भारत योजना संपूर्ण देश में एक आदमी भी उसका लाभ नहीं उठा पाया। कोरोना में कोई पीड़ित उससे इलाज नहीं करवा पाया। स्वयं बिहार का एक बड़ा स्वास्थ्यकर्मी ने यह बात दैनिक भास्कर से कही थी कि हमारे प्रदेश में संपूर्ण कोरोना काल में एक भी इलाज आयुष्मान भारत से नहीं हुआ, क्योंकि उसमें वह प्रावधान ही नहीं था। जी।
कोरोना काल में अगर बात करें तो इनकी एक विशेष सुविधा मिलती थी कि इन्होंने राज्य की तरफ से पाँच किलो राशन प्रति व्यक्ति और केंद्र की तरफ से अलग पाँच किलो राशन, जिससे लोगों को खाद्यान्न विभाग की चिंता नहीं सताई और लोगों का जीवन आसानी से, गरीबों का जीवन खाने को लेकर के कटा।
मोदी सरकार, मैंने कहा मोदी सरकार के कार्यकाल में गरीब होना, मध्यम वर्गीय होना एक पाप है।
जी।
क्यों पाप है? गंगा में लाशें 2000 के करीब तैर रही थी जब मोदी जी बंगाल में चुनावी रैलियां कर रहे थे। हमारी राज्य की बात करूं तो भाजपा के 12-12 सांसद जनता ने भारी मतों से जिताए। किस लिए? कि आप वहां दिल्ली में कोरोना काल में हमारा साथ दीजिए, सरकार को बाध्य करिए। तो दुर्भाग्य है उन भाजपा के 12 सांसदों का जो निकम्मे निकले पूरे के पूरे संपूर्ण कोरोना काल में, और जिसका कारण हुआ कि मोदी सरकार ने झारखंड को सिर्फ 450 रेमडेसिविर की डोजेस दी थी और दूसरी तरफ मध्य प्रदेश को, भाजपा शासित मध्य प्रदेश को करीब करीब 21,000 रेमडेसिविर वाइस दी थी। ये भाजपा सिर्फ जश्न मना रही है देश के पतन पर, लोगों की पीड़ा पर।
कहें बात, अगर हम बात की शुरुआत करें भ्रष्टाचार की, तो 2014 के पहले कांग्रेस पर विभिन्न तरह के घोटाले के आरोप लगे। टू जी हुआ, कोलगेट हुआ, कोल घोटाला हुआ, इस तरह के कई सारे रेलवे घोटाला हुआ, कई सारे घोटाले की लिस्ट थी। लेकिन अभी तक भाजपा के सात साल का कार्यकाल लगभग बेदाग रहा है। अभी तक उस पर कोई भ्रष्टाचार का कोई आरोप ऐसा नहीं लगा है।
देखिए, सबसे पहले तो जो पहला जो पिछला प्रश्न था राशन पर, इस मोदी सरकार ने गरीब का पेट काटने का काम किया।
जी,
तीन करोड़ राशन कार्ड उन्होंने निरस्त किए थे कोरोना के लॉकडाउन के बीच में।
जी,
और झारखंड सरकार का यह कीर्तिमान है, कांग्रेस गठबंधन सरकार का, दस लाख लोगों को लगातार चार महीने तक निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराया था हमने। रही बात भ्रष्टाचार की, तो मोदी सरकार का पहला दिन से लेके आज तक सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार के नींव पर टिका हुआ है।
जी, जी,
खुद स्वयं प्रधानमंत्री हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड, जो ना जाने कितने बड़े बड़े वायु विमान दे चुकी है, उसे दरकिनार करके अपने साथी का हाथ पकड़ के अनिल अंबानी, जिस पर एस एसबीआई ने नब्बे हजार करोड़ रुपए का घोटाला का एफआईआर किया हुआ है, उसको ले जाकर राफेल डील थमा दी। हमारे राज में जितने घोटाले हुए सब लोग जेल के सलाखों के पीछे हैं। आज मोदी सरकार में नीरव मोदी हो, मेहुल चौकसी हो, विजय माल्या हो, जो गैर इरादतन बकायदार हैं, जिनका करीब करीब पचास से साठ हजार करोड़ रुपए मोदी सरकार ने माफ कर दिया कर्ज, वह यह देश छोड़कर भाग गए, विदेशों में मजा कर रहे हैं। और हमारा देश का किसान जिस पर 16 लाख करोड़ रुपए का बकाया है, उसका कर्ज मोदी सरकार नहीं माफ कर रही है। राफेल डील की बात, पेगासस की बात करूं तो आप भी जानते हैं किस तरह पेगासस में देश के कांग्रेस पार्टी से लेकर पत्रकार तक इन्होंने जासूसी करवाई। और भ्रष्टाचार में मोदी सरकार ने नया कीर्तिमान स्थापित किया है। राफेल डील में फ्रांस में इस पर जांच बैठाई जा चुकी है और बहुत जल्द फ्रांस में जो भ्रष्टाचार के आरोप पर आरोपों पर जांच बिठाई गई, उसकी लपट भारत तक पहुंचेगी और मोदी जी तक भी पहुंचेगी।
जी जी। बात करें नोटबंदी की तो आपने नीरव मोदी की बात की, चौकसी जी की बात की, तो लगभग इनका जो कर्जा माफ़ हुआ था वो नोटबंदी के दौरान हुआ था। कहीं न कहीं नोटबंदी का ये मकसद इनके कर्जे, उद्योगपतियों के कर्जा माफ़ करना था या फिर आतंकवाद की कमर तोड़ना था?
नोटबंदी का मकसद था अपने दोस्तों का पैसा पहले ही उन्हें बताकर वाइट कर लो। खुद स्वयं AMit shah के बैंक में नोटबंदी से ठीक एक दिन पहले करोड़ों से करोड़ों रुपए जमा हुए थे। किसके पैसे थे वो?
और सबसे बड़ा भ्रष्टाचार का जीता जागता स्मारक मोदी सरकार के कार्यकाल में हाल में आए स्विस बैंक के आंकड़े बताते हैं कि मोदी सरकार में स्विस बैंकों में अभी बीस हजार करोड़ रुपए काला धन बढ़ गए हैं। मोदी जी बताएं देश की जनता को कि आखिर किन किन मित्रों का पैसा वहां जमा है, किन किन मित्रों का जमा है। मेहुल चौकसी का जमा है, नीरव मोदी का जमा है, विजय माल्या का जमा है, किसका जमा है? मोदी ही जी वो व्यक्ति थे जो चुनावों में युवाओं पर देश की जनता को जुमला फेंकते थे कि मैं आऊंगा तो पंद्रह पंद्रह लाख काला धन सबके अकाउंट में आएगा। आज काला धन स्विस बैंक में बढ़ गया है, वो उनके मुंह से एक बकार तक नहीं निकल रहा है। आखिर क्या कारण है? ये कारण यही है कि आज मोदी जी भ्रष्टाचार।